इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे प्रोनाउन का डेफिनेशन क्या है प्रोनाउन के इक्जांपल्स क्या है प्रोनाउन कितने प्रकार के होते हैं प्रोनाउन का प्रयोक कहां कहां पर किया जाता है इस वीडियो के माध्यम से हम समझेंगे तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं definition, pronoun का definition तो definition है the word that is used in place of noun is called pronoun संग्या के स्थान पर प्रयोक किये जाने वाले सब्द को हम सरुनाम कहते हैं मतलब pronoun कहते हैं Dear friends, यहाँ पे एक छी ध्यान देना pronoun pro, pro का मतलब होता है instead of pronoun का मतलब होता है संग्या pro, pro का मतलब होता है instead of instead of का हिंदी मिनि होता है के बदले में pronoun का मतलब होता है संग्या तो संग्या के बदले में प्रयोक के जाने वाले सब्दों को हम pronoun कहते हैं जिस example देखिए हरी मेरा दोस्त है, हरी एक अच्छा लड़का है, हरी मेरा हमेशा मदद करता है हरी is my friend, हरी is a good boy, हरी helps me always तो dear friends यहाँ पर ध्यान दीजिए sentence में बार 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 हरी के नाम लेने से हमारा जो वाक्य है असुध लगता है, सुध नहीं लगता हमारा वाक्य जो है भद्दा से लगता है, तो उस असुध वाक्य को अच्छे बनाने के लिए हम प्रणौन का प्रयोक करते हैं, मतलब हरी की स्थान पर हम प्रणौन का प्रयोक करेंगे, मतलब नाउन की स्थान पर हम प्रणौन का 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 प् यहां पर सिर्फ ही प्रॉणावन नहीं है इसके लावा और बहुत सारे प्रॉणावन में box जैसे कि तो हरी हमारा सब्जेक्ट है, ही भी हमारा सब्जेक्ट है, हरी मेल है और ही भी मेल है, हरी हमारा सिंगुलर नंबर है, ही भी हमारा सिंगुलर नंबर है, उसके बदेखे हरी हमारा थर्ड परसन है और ही भी हमारा थर्ड परसन है, तो नाउन और प्रोनाउन में कोई डिफरें नहीं पाए जाता, बसंतर यह है अगर एक भार हरी आ गया तो उसके इस्थानपर हम ही का प्रयोक करेंगे, क्योंकि बार-बार हम हरी नहीं बोल सकते, बार-बार हरी बोलने से हमारा जो sentence है, वाक्य है, वो हमें खराब लगएगा, गंदा लगएगा इसलिए हम हरी की स्थान पर ही का प्रयोग करेंगे मतलब प्रोनाउन हरी हमारा नाउन है और प्रोनाउन हमारा ही है तो ही का प्रयोग करेंगे अब आई ये देखते हैं टाइप्स आप प्रोनाउन सरुनाम के प्रकार तो हमारा फ़स्ट है personal pronoun, second possessive pronoun, third demonstrative pronoun, fourth distributive pronoun, fifth interrogative pronoun, six indefinite pronoun, seven relative pronoun, eight reciprocal pronoun, nine reflexive pronoun, ten empathic pronoun सो डियर फेंड्स यहाँ पर हमारा वीडियो कंपलिट होता है नेस्टे वीडियो में हम प्रसनल प्रूणाउम के बारे में समझेंगे तब तक लिए थैंक्यू सो मच